Hello friends, this is Chetan. News ये है कि रिसेंटली भारत ने कुछ नए देशों में पहली बार अपने सेना के दस्ते भेजे हैं, या आप यूं कह लीजिए कि विदेशों में भारतीय सेना तैनात की जाएगी। बहुत ही बड़ी ये न्यूज है जो भारत की डिफेंस कैपेबिलिटी को दिखाती है। ये न्यूज जरूरी इसलिए भी है क्योंकि चीन के लिए भारत का ये कदम एक बड़ा झटका साबित हो सकता है, जिसको हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। समझेंगे क्या है पूरी न्यूज, किन-किन देशों में मिलिट्री अटैच को डिप्लॉय किया जाएगा, भारत के इस कदम के क्या मायने हैं, बहुत कुछ डिस्कस करेंगे। एक्चुअली बात यह है कि रिसेंटली भारत ने विदेशों में डिफेंस अटैचे डिप्लॉय करने का फैसला लिया है, जो भारत की मिलिट्री डिप्लोमेसी को मजबूत करने के लिए ऐतिहासिक कदम है। आप इन्हें हिंदी में सैन्य अताशे भी कह सकते हैं। और government Indian army, Indian navy and Indian air force के 15 से 16 attache Poland, Armenia, Tanzania, Mozambique, Djibouti, Ethiopia, Ivory Coast और Philippines जैसे देशों में डिप्लॉय करने जा रही है। इसके साथ न्यूज ये भी है कि आने वाले दिनों में गवर्नमेंट बहुत सारे देशों में मिलिट्री विंग सेटअप भी करेगी और इन सभी में Africa special area of interest है। इसकी मेन वजह यह है कि इस कॉन्टिनेंट में china ने काफी स्ट्रेटेजिक घुसपैठ की है और इन सभी चीजों को देखते हुए भारत अब उन्हें स्वदेशी तेजस लड़ाकू विमान, Pinaka multi launch rocket system, BrahMos supersonic cruise missile और आकाश एयर डिफेंस सिस्टम इन्हें एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा है। आपका पहला क्वेश्चन ये होगा कि ये डिफेंस अटैचे क्या है। देखिए, एक तरह के मिलिट्री एक्सपर्ट होते हैं जो इंडियन एम्बेसी से जुड़े हुए होते हैं। इस तरह की पोस्ट के लिए generally high ranking military officer deploy किए जाते हैं और इनके पास डिप्लोमेट के विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं। इन्हें जिस कंट्री में डिप्लॉय किया जाता है वो उनकी गवर्नमेंट के साथ defence and military related issue को डील करते हैं। इसका जिक्र वियना कन्वेंशन में भी है और इस कन्वेंशन का आर्टिकल 7 यानी अनुच्छेद 7 डिफेंस अटैचे को डिफाइन करता है। फ्रेंड्स, इन रक्षा अताशे की नियुक्ति को डिफेंस डिप्लोमेसी का पार्ट माना जाता है। डिफेंस डिप्लोमेसी को मोटे तौर पर राष्ट्रीय सुरक्षा को बरकरार रखने, मिलिट्री टू मिलिट्री टॉक करना और इनसे रिलेटेड एक्टिविटी और पॉलिसीज के रूप में जाना जाता है। इसके एलिमेंट्स की बात करें तो military engagement, defence exercise and defence export को शामिल किया जाता है। लेकिन आपका मेन क्वेश्चन ये होगा कि सरकार ने जो एक कदम उठाया है इसके मायने क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, भारत के लिए इसका महत्व क्या है। जैसे कि हमने शुरुआत में ये बात डिस्कस की कि इस रिसेंट इनिशिएटिव का मेन फोकस Africa कॉन्टिनेंट है, जिसमें इस कॉन्टिनेंट की बहुत सारी कंट्री जैसे इथोपिया, आइवरी कोस्ट, मोजाम्बिक और जिबूती शामिल है। अगर आप जिबूती की लोकेशन देखेंगे तो आप ये देख सकते हैं ये एक इंटरनेशनल सी रूट के करीब है जो लाल सागर और अदन की खाड़ी से घिरा हुआ है। china का मिलिट्री बेस जिबूती में ही है, जो अपने आप में प्रूफ करता है कि ये जगह रणनीतिक रूप से कितनी अहम है। दूसरी तरफ आप देखोगे तो हमारे अतेशे आइवरी कोस्ट में डिप्लॉय किए जाएंगे, जो कि गल्फ ऑफ गिनी के पास लोकेटेड है। आपको बता दूं कि ये वही जगह है जहां पर समुद्री लुटेरों का आतंक होता है। ऐसे में अगर हमारी मिलिट्री प्रेजेंस रहती है तो ये हमारे ट्रेड सिक्योरिटी और समुद्रों में जो इलीगल एक्टिविटी होती है उसको मॉनिटर करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होगी। दूसरी बात, इससे फायदा ये होगा कि Africa में भारत की प्रेजेंस और बढ़ेगी, जहां china का पहले से ही ज्यादा दबदबा है। ऐसे में Africa में हम china की एक्टिविटी को और बेहतर तरीके से काउंटर कर सकते हैं। हम Philippines और Armenia में भी इनकी तैनाती कर रहे हैं। Armenia भारत का बहुत अच्छा दोस्त है, जिसने भारत से पिनाका रॉकेट सिस्टम की डील की थी। और इसी तरह आप देखोगे कि भारत और Philippines के रिलेशन भी बेटर होते जा रहे हैं, खासकर साउथ china सी के मैटर पर। आप सभी जानते होंगे कि साउथ china सी में china की एक्टिविटी बहुत ज्यादा बढ़ गई, जिसका सबसे ज्यादा नुकसान Philippines उठा रहा है। और ऐसे में भारत की भूमिका बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और भारत ने ये इनिशिएटिव्स हथियारों के सौदे को देखते हुए लिया है। आपको याद होगा कि भारत ने Philippines को ब्रह्मोस मिसाइल एक्सपोर्ट की थी। इसी तरह भारत इन देशों में भी अपने एक्सपोर्ट को बढ़ाना चाहता है। तीसरी बात, भारत अपने इस प्रोसेस को और भी तार्किक बनाना चाहता है, क्योंकि मॉस्को एंड लंदन में हम अपने मिलिट्री पर्सनल कम करके उन्हें दूसरे देशों में तैनात कर सकते हैं। और गवर्नमेंट ने भी यही सोचा होगा कि जिस जगह हमारी प्रेजेंस नहीं है वहां पर भी हम धीरे-धीरे करके प्रेजेंस बढ़ाएं। भारत का प्लान ये भी है कि हम इस कदम से Africa और भारत के बीच मिलिट्री कोऑपरेशन और अपनी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को और कैसे बढ़ाएं, इस पर भी फोकस रहेगा। यानी कुल मिलाकर कह सकते हैं कि भारत का ये कदम स्ट्रेटेजिक एंगेजमेंट, मैरीटाइम सिक्योरिटी और डिफेंस एक्सपोर्ट को बहुत बूस्ट करने वाला है। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.